First Scholarship is EWS Scholarship for Class 10th Past Students Buddy for Study India Foundation द्वारा आर्तिक रूप से कमजोर बर्ग EWS के दसमी कक्षा पास कर चुके बिद्यार्थियों से इस Scholarship के लिए आबेदर मांगा गया है Scholarship के तहट 11 मी वा बार्मी कक्षा के बिद्यार्थियों को आर्तिक मदद दी जाएगी अब देखते हैं इसके regarding eligibility योगिता क्या मांगी गई है 11 मी या 12 मी कक्षा में पढ़ने वाले बिद्यार्थि जिन्होंने दसमी कक्षा कम से कम 50 फीसिती अंकों के साथ पास की है तथा परिबारिक आए 6 लाक रुपे बार्सिक से कम हैं वे इसके लिए पात रहें तो प्लीज इस बात का विसेज दियान दीजिएगा इनाम ओब्लिक लाव 10 हजार रुपे आवेदन कैसे करें ओल्लाइन आवेदन किया जा सकता है अंतिन तिथी 30 नवंबर 2020 सो काइंटली खरियब और ये इसका रिगार्डिंग लिंक है नाव सेकेंड स्कॉलर्शिप सर्दार पटेर स्कॉलर्शिप फॉर स्टूरेंट्स परसुइंग ग्रेजुएशन 2020 बड़ी फॉर स्टड़ी इंडिया फाउंडेशन का ये स्कॉलर्शिप सनाता के प्रत्थम एवं दित्य बर्स में अध्यान करें चात्रों के लिए है ये स्कॉलर्शिप प्रोग्राम योग्य किन्तू उच्छ सिक्षा से बंचित छात्रों को समर्तन देने के उद्देशे से बनाया गया है नेक्स्ट वर योग्यता किसी मानेता प्राप्त विश्विविद्या ले ओबलीक संस्थान से तीन वर्स ये सनातक प्रोग्राम किसी भी शाखा में के प्रत्थम एवं दित्य वर्स में अध्यान करें स्टूडेंट चात्र बृत्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं साथ ही आवेदक की परिबारिक आए 6 लाख रुपे से सलाना कम होनी चाहिए इनाम ओबलिक लाव कि चैनित चात्रों को 15,000 रुपे की चात्र बृत्ती प्रदान की जाएगी नेक्स्ट वन अंतिम तिती 30 नवंबर 2020 और ये रिगार्डिंग लिंक है लास्ट वन श्री राम कैपिटल स्कॉलर्शिप 2022-21 श्री राम कैपिटल की और से ये स्कॉलर्शिप उन बारिजिक ट्रांसपोर्ट ड्राइबरों के बच्चों के लिए हैं जो कक्षा नाइंथ पास कर चुके हैं और 10 मी, 11 मी या 12 मी में अध्यान कर रहे हैं स्कॉलर्शिप कारिकरम का उद्देशे अपनी पढ़ाई जारी रखने में जरूरत मंद मेधाबी छात्रों की साहिता करना हैं योग्यता बारिजिक ट्रांसपोर्ट ड्राइबरों के वार्ड ओमलिक बच्चे इस स्कॉलर्शिप के लिए पात रहे हैं उन्हें कख्षा दसमी ग्यारमी या बारमी में अध्यान करना चाहिए बार्शिक पारिवारिक आये डैट्स मिल ओबर ओल फैमली इंकम चार लाख रुपे से कम होनी चाहिए लाव पंद्रह हजार रुपे आबेदन कैसे करें इसके लिए ओनलाइन आबेदन स्विकार किये जाएंगे अन्तिम्तिति अगामी 31 दिसंबर 2020 और ये इसका रिगार्डिंग लिंक है